नमस्कार भारस लाइक देख रहे हैं आप बिहार के डिप्टी सीम तेजस्वी आदो कोलकाता रावाना हो चुके हैं तेजस्वी आदो की प्रधान मंत्री मोधी के साथ मीटिंग है और इस मीटिंग के जड़िये तेजस्वी आने वाले दिनों की रनीत योपर चर्चा करेंगे लेकिन बता दे कि मुख्मंद्रे नितीज कुमान ने जब से एलान किया है कि वो प्रधान मंत्री मोधी के बिरुद्ध चुनाओ लड़ेंगे और लोगसभा का चुनाओ भाजपा के खिलाफ सभी दलों को ये जूट करके लड़ेंगे तब से जितने भी मौके बन रहे हैं मुलाकात की चाहे बात की जाए अमित साह या प्रधान मंत्री मोधी तो सभी से मुलाकात करने खुद डिप्टी सियम तेजस्वी आदो जा रहे हैं पिछले दिनों कोलकाता रवाना हुए तेजस्वी यादो ने एलान किया कि बिहार के लिए केंदर सरकार बड़ा तोफ़ा देने जा रही है और अब एक बार फिर से तेजस्वी यादो रवाना हो चुके हैं कोलकाता के लिए दिरसल तेजस्वी यादो कोलकाता में नमामी गंगे परियोजना को लेकर एक बैठक होनी है उस बैठक में भाग लेने के लिए गए हैं जहां बंगाल के मुक्क मंत्री मम्ता विररजी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी और गंगा से सटे उन तमाम राज्यों के परतिनी वहां मौजूद रहेंगे उसमें चर्चा होगी नमामी गंगे को लेकर गंगा को कैसे स्वक्ष रखा जाए नमामी गंगे के नाम पर पटना में जगह जगह खुदाई हुई है ये बात आपको पता ही होगी और भारतिये जनता पार्टी के खिलाफ तमाम दलों ने उस यो इस मुलाकात के बाद क्या कुछ नतीजा आता है कैसे प्रधार मंतरी के साथ तेजस्वी मुलाकात के बाद अपनी बातों को रखते हैं और बिहार को लेकर क्या कुछ योजना बनती है ये एक मौतपूर्ण चीज होगा लेकिन बिहार में मुक्यमंतरी नितीज कुमार को छ रहा है कि तेजस्वी आदों का कद बढ़ रहा है तेजस्वी लगातार मजबूत हो रहे हैं और नितीस कमजोर बले नितीस कुमार इस बात का दावा कर रहे हो कि आने वाले दिनों में प्रधान मंत्री मेटेरियल है लेकिन अभी तक जो तस्वीरे साफ होती हुए नजर आ र मत्री मोडी से मुलकात होनी है ऐसे में प्रधान मंत्री का गुजरात दौरा भी काफी महत पुर्ण था और अब बंगाल का दौरा है जयाहां नमामी गंगे पडा को लएका मोडी सय तमाम निताओं से तेजास्तुई की मुलाकात होगी